दोस्तों ifci share आज अगर आप देखोगे तो चार पॉइंट बयालीस परसेंट चढ़ा है और पिछले पाँच दिन में देखिए दोस्तों पंद्रह परसेंट का इसने जो है रिटर्न भी दे दिया है। मतलब काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पे पंद्रह दिनों में इसने यहाँ पे ग्रोथ की है। वहीं एक मंथ की बात करोगे तो दोस्तों एक मंथ में भी जो है काफ़ी अच्छे दिए हैं और अपने लो से देखोगे तो दोस्तों लगभग पच्चीस परसेंट इसने रिटर्न दे चुका है। मतलब अगर आप एकदम इसके लो पे लेते जब अभी ये गिरा था एक महीने के अंदर तो फिर आपको पच्चीस परसेंट प्रॉफिट भी हो जाता है। लेकिन छः महीने में आप देखोगे तो आपको समझेगा कि इसने एकदम जो हाई है अपना वो सेवेंटी के आसपास है इसका। तो मतलब दोस्तों अभी भी जिन्होंने जो है यहाँ पे सिक्सटी प्लस ले लिया है उनके लिए अभी भी जो है काफ़ी बड़ा घाटा देखने को मिल रहा है इसमें। मतलब आप पकड़ सकते हो कि तेरह रुपये, चौदह रुपये या फिर दोस्तों यहाँ पे पंद्रह बीस रुपये भी घाटा देखने को मिल रहा है किसी किसी का। तो, तो ऐसे में दोस्तों अगर आप जो है एवरेज करने की सोच रहे हो, मतलब आपने हाई में ले लिया और आप सोच रहे हो एवरेज करना है, या फिर आपने लो में लिया हुआ है और आप सोच रहे हो कि एवरेज कर लूँ ताकि जो है आपको लग रहा है कि मतलब शेयर काफ़ी ऊपर जा सकता है, तो वीडियो पूरा देखिए। हम जो है इसके चार्ट के सारे देखेंगे कि आगे क्या हो सकता है। मतलब दोस्तों ये चढ़ता हुआ देखने को मिलेगा या यहीं से गिरता हुआ देखने को मिलेगा, कौन सा इसका सपोर्ट अब बन सकता है या फिर रेजिस्टेंस आगे फ्यूचर में देखने को मिल सकता है, सभी बात करेंगे। वैसे दोस्तों अगर आपने ये शेयर लिया है ना तो कमेंट करके बताइएगा कि आपने कितने में लिया और अभी आपको इसमें प्रॉफिट है या नहीं। और अगर आप न्यू एंट्री का भी सोच रहे हो तो भी आपके लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है। वैसे दोस्तों आप छः महीने में देख लीजिए नाइन्टी टू परसेंट रिटर्न ये दे चुका है और एक साल में तो काफ़ी ज़बरदस्त दे चुका है तीन सौ जो है तिरपन परसेंट। तो पहली बात तो ये याद रखिएगा कि मतलब शेयर जो है काफ़ी ज़्यादा रिटर्न दे चुका है एक साल में, मतलब दोस्तों साढ़े तीन सौ चार सौ परसेंट दे दे कोई शेयर तो फिर हमें पता है कि वो काफ़ी ज़्यादा जो है स्ट्रगल भी करता है आने वाले कुछ सालों के लिए, तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा। लेकिन अगर आप जो है इस पर पूरी रिसर्च करते हो तो फिर अलग बात है, क्योंकि दोस्तों वो आपकी चॉइस रहेगी क्योंकि आप लेने वाले हो शेयर, तो आपको जो है पूरी रिसर्च करके लेना चाहिए। इसके जो है छोटी से छोटी चीज़, इसके फंडामेंटल्स का आपको नज़र रखना चाहिए, इसकी कोई न्यूज़ आई या नहीं उस पर भी नज़र रखिएगा। बाकी ही बाद में मतलब जो है ये शेयर लीजिएगा, उससे पहले लेके समझिए आपने ले लिया और बाद में आपने देखा इसके फंडामेंटल्स आपको पसंद नहीं आए, तो ऐसा भी होता है कई बार, तो उसको पहले जो है पूरा आप जो है चेक करके ही शेयर लीजिएगा। बाकी चले जाते हैं इसके चार्ट पे और देखते हैं कि वहाँ पे कैसा हाल है। तो दोस्तों ये रहा ifci का वन डे चार्ट और आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे कुछ बंद होता हुआ देखने को मिला है। ऐसे में यहाँ पे कितना हाई पे गया था तो दोस्तों 72 के आसपास गया था। मतलब जिन्होंने जो है 70 के आसपास ले लिया उन्हें अभी कितना घाटा है तो तेईस रुपये का घाटा उन्हें अभी भी है। तो ऐसे शेयर्स में ये ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कि दोस्तों गिरता है तो बहुत जल्दी गिरता है। जब ये चढ़ा था ना तो भी आप देख सकते हो बहुत ही जल्दी एक महीने के अंदर दोस्तों आप कह सकते हो कि दुगुना या फिर आप कह सकते हो उससे भी ज़्यादा इसने रिटर्न दिए थे। लेकिन अगर वही नेक्स्ट मंथ की बात करोगे तो मतलब आप कह सकते हो कि दोस्तों फिफ्टी परसेंट ये जो है यहाँ पे पैसे खा भी चुका है इन्वेस्टर्स के। मतलब जिन्होंने यहाँ पे लिया उनके लिए तो फिफ्टी परसेंट लॉस हो ही गया है, क्योंकि सेवेंटी से आप देख सकते हो कि जो है थर्टी फाइव तक तो ये गिरा ही था, तो टू एक्स तो यहाँ पे घाटा हो ही चुका है, या फिर आप कह सकते हो आधा तो घाटा हो ही चुका था। ऐसे में अब जो है यहाँ पे ये शेयर घूम रहा है, यहाँ से अगर आप देखोगे ना तो कौन सा सही पॉइंट निकल के आता है, तो मेरे हिसाब से दोस्तों ये वाला, ये कौन सा, तो ये, तो यहाँ पे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है इसके लिए मेरे हिसाब से दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे थोड़ा नीचे आप ले सकते हो तो ये कहाँ पे आता है तो 47 पॉइंट जो है।
ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इसके लिए जो है यहाँ पे रहेगा पॉइंट। अगर इसे इसने ब्रेक कर दिया तो दोस्तों नेक्स्ट टारगेट मेरे हिसाब से यहाँ पे 55 का रहेगा। तो ये याद रखिएगा, अगर कल ये इसे ब्रेक करता है 47.5 को तो आप एक न्यू एंट्री का सोच सकते हो। उससे पहले मेरे हिसाब से ना कहिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ से गिर गया तो हमें पता है कि यहाँ से देखिए एक बार इसने तोड़ने का ट्राई किया था, नहीं टूटा तो फिर गिरता हुआ देखने को मिला। ऐसे में ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट निकल कर आ जाता है सैंतालीस पॉइंट पचास का। अगर ये इसे ब्रेक करता है तो फिर आप एक बार सोच सकते हो एंट्री का, और मेरे हिसाब से फिर आप टारगेट भी पकड़ सकते हो धीरे धीरे ऊपर का। लेकिन हाँ, अगर यहाँ से ये कल निगेटिव रहा तो फिर दोस्तों इससे दूर ही रहिएगा थोड़ी दिन, क्योंकि जब ये इसे तोड़ने लगे, मतलब आप इस पर नज़र रख सकते हो, लेकिन लेने का तो मैं एक ही बता सकता हूँ, मतलब यहाँ पे रिकमेंडेशन दे सकता हूँ आपको, कहूँगा तो नहीं कि लीजिएगा क्योंकि वो आपकी चॉइस रहेगी। और बाकी आप इस पर क्या कहते हैं ज़रूर बताइएगा, अगर आपने लिया तो कितने में लिया है। आप देख सकते हो दोस्तों काफ़ी अच्छा इसने इतना तो रिटर्न दे चुका है। अब देखते हैं कि आने वाले टाइम में कितना देता है। अगर निगेटिव न्यूज़ नहीं रही मार्केट में तो, तो फिर दोस्तों यह काफ़ी शेयर चढ़ सकता है। लेकिन समझिए अगर निगेटिव न्यूज़ आई कुछ, मतलब यहाँ पे आपको पता है कि गवर्नमेंट से भी आ सकती है या फिर ग्लोबल से भी आ सकती है, कुछ भी ऐसी न्यूज़ आई तो फिर ये गिर सकता है। लेकिन उससे पहले मेरे हिसाब से यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, वो तो देखने की बात रहेगी। मैंने आपको एक जो है यहाँ पे बता दिया है। और वहीं दोस्तों अगर आप इसके रेजिस्टेंस की बात करोगे तो ये पहला रेजिस्टेंस निकल के आएगा और दूसरा तो पता नहीं, लेकिन ये पहला आप ये पकड़ सकते हो। और वहीं सपोर्ट की जो है यहाँ पे आप पकड़ लीजिए कि मतलब थर्टी सेवन के आसपास सपोर्ट पकड़ लीजिए। तो ये कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना।